नवस्कार फरीदबाद मैं सौरभ भारत दौज और हम लोग पहुंचे हैं शील महंद्र उर्फ रिंकू चंदिला के जन्म दिवस्की पार्टी में बड़ा बंडारा आज आयोजुत किया गया है और हमारे साथ यहां मौझूद हैं कॉंग्रेस के वरिष्ट युवा नेता है भाई सुमित गौड यहां मौझूद है हमारे साथ जी सुमित जी देखिए मैं सबसे पहले दोग बिता देना चाहता हूं कि आज हमारे सबके प्यारे भाई शील रिंकु चंदीला रिंकु चंदीला रिंकु चंदीला को लोग जानते हैं रिंकु चंदीला के नाम से और वैसे इनका नाम है शील महिंदर चंदीला तो बाओ जी महिंदर इनकी सोरके पिता जी का नाम है तो एक जनम दिवस से पहले मैं इक बात बलाजना चाहता हूं आज ये सत्नरायन कथा जी का एक आयोजन किया गया है यहां पर उसी सत्नरायन कथा के बाद जो भंडारा होता है वो भंडारे का आयोजन किया गया है क्यूंकि रिंकुच चंदिला की परिवार जनों की एक इच् तो उसी कड़ी में आज साथ साथ ही उसके रिंकु चंदिला ने तिगाव विदानसवा शेत्र में अपने कारेले का भी आज कारेले भी आज से खोला है इसने अपना और आप यहां पर उपस्ति जन सम्मों आज बता रहा है आपको कितने लोग यहां पर यहां मदर सुबेरे स चाहरे दस बहें से लोगों आ रहे हैं और अभी एक बच्चुगार अभी भी देखिया ताता लगा हुआ है तो इससे पता चलता है कि हमारे रिंकु भाई की पॉपॉलर्टी और आज उन्होंने किसी को भी यह नहीं बताया कि उनका जरम दिवस है उन्होंने सब को सिरफ स सब लोग आज यहां पर आए हैं यह भाई रिंकु चंदीला का और हम सब सातियों का प्यार है और आज मैं के इस मोके पर मैं रिंकु चंदीला को उनके जरम दिवस की भी बदाई दना चाहता हूं और जो इन्होंने आज यह सत्नरायन की कथा करी अपने बड़े बुड़ो कई कावी टाइम हो गया था तो आज यहां पर बुजुर्ग भी हैं माताय बहने भी आई हैं युवा साथी भी आई हैं तो यह इस बात का परमान है कि इन सब ने हम सो भाईयों पे रिंकु चंदीला भाई पे अपना प्यार आशिरवाद इन्होंने आज सब ने ने सत्रान कथा में और भंडारे में आज हजारों की तदाद में जो लोग यहां पहुंचे हैं जो लोगों ने पहुंचके इनको इनके परिवार को आशिरवत दिया वह इसके आप आज लोगों ने कारले भी देखा ये टेंट के तरब काफी अच्छा कारले बनाया रिंकु न अबना तो सबने बदाईयां भी दी और मैं भी सौरब जी आपके माद्यम से अपने बड़े बाई रिंकु चंदिला जी को जो यूद कोंगरिस के लोग सबाद्धिक्स भी रहे हैं और पहले से पहले जिलाद्धिक्स से तो मैं उनको भी बदाई भी दूँगा जनम दिव जाएब एंसरे जाएब बदाद्धिक्स से जाएब भी देएगा जया जिलाद्धिक्स से एराद्धिक्स